हाय एवरीवन, मैं हूं नीलोफर, Masti with Ghrahasti चैनल में आपका स्वागत करती हूं। आज का वीडियो जो है वो आप अदरक और लहसुन को आसानी से कैसे छील ले और उसके पेस्ट को हम किस तरीके से छः महीने से लेकर एक साल तक कैसे सेव कर सकते हैं, महीनों बाद भी हम उसे निकालें तो वो हमें वैसे ही ताज़ा मिले। तो वीडियो लास्ट तक देखिए, बहुत ही हॉनेस्ट रिव्यू मिलने वाला है कि सच में हमें इतना सारा अदरक और इतना सारा लहसुन छीलने में कितना वक्त लगा है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने ले लिया है ये लहसुन, जिसे हम अपने हाथों की मदद से इसकी कलियां अलग कर ले रहे हैं और इसके ये जड़ें और इसकी जो डंठल है वो अलग कर लेते हैं। इसी तरीके से हमने ये सभी कलियों को अलग कर लेना है। तो मैं अब नीचे ज़मीन पर बैठ चुकी हूँ और मैं इसे आसानी से कर ले रही हूँ बैठे बैठे। ये देखिए मैंने पानी गर्म के लिए रख लिया है इंडक्शन पर, जब तक मैं ये और छिलके निकाल लेती हूँ। पानी गर्म हो चुका है, हल्का गर्म चाहिए हमें, बहुत ज़्यादा गर्म उबला हुआ भी पानी नहीं चाहिए ताकि ये लहसुन पके ना उसमें। बस हमें इतनी अच्छी तरह से इसे डुबो लेना है। पंद्रह मिनट बाद देखिए ये इसका असर हुआ है कि ये सब छिलके अलग होना शुरू हो चुके हैं। इसी तरीके से हम इसे मसलते जाएंगे। ये देखिए छिलके अलग होना शुरू हो चुके हैं। इस तरीके से ये आसानी से निकल रहे हैं, पर कुछ निकल रहे हैं कुछ नहीं निकल रहे। तो जो जो निकल रहे हैं मैं उन्हें निकालने की कोशिश कर रही हूँ। ये देखिए इसमें बहुत सारे छिले हुए हैं, सभी को निकाल लेती हूँ थोड़ा थोड़ा करके। पहले इसे हम अच्छी तरह से मसल लेते हैं इस तरीके से। ये देखिए ये भी निकल गए आराम से। इस तरीके से हम देखते हैं कितने निकलते हैं। ये देखिए दस मिनट में मैंने इतने सारे निकाल लिए हैं। अब ये ज़रा हार्ड है पोर्शन, इसलिए मैं इसे थोड़ा नाइफ़ के ज़रिए निकाल रही हूँ। बहुत ही आसानी से निकल जा रहे हैं। छिलके सही से नज़र नहीं आ रहे तब तक मैं इसका पानी निकाल लेती हूँ। एक छलनी के ज़रिए हम इस पानी को निकाल लेते हैं और इसे नाइफ़ के ज़रिए एक एक करके छील लेते हैं। ये देखिए तब तक मैं अदरक भी छीलना शुरू करती हूँ। आप देख सकते हैं, ये देखिए मैंने नाइफ़ के ज़रिए इस अदरक को और लहसुन को दोनों को छील लिया है। करीबन दो घंटा लग चुका है मुझे। अदरक और लहसुन को हमने अच्छी तरह से धो लिया है और इसे छलनी में निकाल लिया है। ये है नमक और ये है खाने वाला तेल, जो रिफाइंड ऑयल हम खाने में इस्तेमाल करते हैं। मिक्सर जार ले लीजिए। इस तरीके से हम इस इतने एक किलो अदरक और लहसुन के कट को हम तीन पोर्शन में डालने वाले हैं। इस तरीके से हम इसमें एक चम्मच तेल, एक चम्मच नमक डाल देंगे और इसे पीस लेंगे। हमें पानी बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। इस तरीके से हमें चम्मच की मदद से इसे चलाते जाना है और इसे पीस लेना है। ये देखिए पेस्ट बन चुका।
इसी तरीके से हम ये दूसरा बैच भी ले लेते हैं इतने अदरक और लहसुन का। इसमें फिर से डालेंगे एक बड़ा चम्मच नमक, एक चम्मच तेल, वापस से इसे पीस लेंगे। ये देखिए दूसरा पेस्ट भी हो चुका। अब ये तीसरा पोर्शन ले लेते हैं। इसमें भी हम डाल देंगे एक चम्मच नमक, एक चम्मच तेल। इस तरीके से हमने तीन चम्मच नमक और तीन चम्मच तेल इतने पूरे अदरक लहसुन के लिए यूज़ कर लिया है। मतलब एक किलो अदरक और लहसुन पीस चुका है, जिसमें हमने तीन चम्मच नमक और तीन चम्मच तेल डाल दिया है। दो प्लास्टिक के कंटेनर हमें चाहिए। एक बड़ा वाला हम फ्रिज के आइस सेक्शन में रखेंगे और दूसरा नॉर्मली फ्रिज में रखेंगे, ताकि हम इसे नॉर्मली रोज़ यूज़ कर सके। इस तरीके से हम इसे साल भर के लिए सेव कर लेंगे। तो कैसा लगा video? Please like, share, comment and subscribe my channel. Thank you.